तो हेलो गाइस, स्वागत है आपका एक और न्यू वीडियो में। तो सामने आप देख ही सकते हैं, नाइट में आपको क्लियरली नहीं दिख रहा होगा, लेकिन ये है अपनी होंडा की sp 125 bike. और इस बाइक को यूज़ करते करते लगभग छः महीना यानी कि छः महीने से ऊपर जो है हो चुका है और बाइक कुछ इतने किलोमीटर चल चुकी है। मैं एक बार आपको मीटर में दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं कुछ इतना किलोमीटर जो है अपनी बाइक अभी तक चल चुकी है। छः महीने से ज़्यादा जो है इसको यूज़ करते हो गया है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि जैसे कि आप सामने देख सकते हैं, ये जो इस बाइक का led headlight है, इसके परफॉर्मेंस में जो है कोई कमी हुई है, यानी कि छः महीने के बाद कुछ कमी इसके अंदर महसूस होने लगी है। क्या इसके अंदर जो है कुछ प्रॉब्लम आ रहा है, नाइट में यूज़ करने के लिए थोड़ी बहुत दिक्कत हो रही है, ऐसी कोई चीज़ है, ऐसा कुछ सीन है या फिर नहीं, या फिर परफॉर्मेंस जो इसका काफ़ी बरकरार है पहले जैसा ही है। इसी की इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ, जो कि अगर आप बाइक परचेस करने वाले हैं तो ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए थोड़ी बहुत हेल्पफुल हो सकती है। तो वीडियो को आप एंड तक ध्यान से ज़रूर देखना, जिससे इन्फॉर्मेशन और मेरा जो एक्सपीरियंस है उसके बारे में जो भी इन्फॉर्मेशन है वो आपको क्लियरली समझ में आ जाएगी। बाकी वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब आप कर सकते हैं। बाकी चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी टाइम पास के। तो यार सबसे पहले आप ये देख सकते हैं, ये लुक कुछ इस तरीके से आता है। मैं आपको फ्रंट से भी जो है एक बार दिखा देता हूँ, जब लाइट ऑन होता है नाइट में तो लुक कुछ इस तरीके से आता है, जो कि रियल लाइफ में और कैमरा वाली लाइफ में थोड़ा बहुत डिफरेंस तो होता ही है, जैसे कि ये बात आपको भी पता होगी। तो रियल लाइफ में देखने से जो है लुक काफ़ी ज़्यादा बेटर, अट्रैक्टिव, अच्छा लगता है। बाकी अभी आप जो देख रहे हैं ये है लो बीम। एक बार मैं आपको जो है हाई बीम, आप एक बार ये क्लियरली देख लो कि लो बीम जाता कहाँ तक है। यहाँ पे जो है आप लो बीम देख सकते हैं, और एक बार हाई बीम ऑन करता हूँ तो ये आप देख सकते हैं हाई बीम जो है ऑन होने के बाद और भी ब्राइट दिखता है, क्लियरली दिखता है सब कुछ, जैसा कि आप देख ही सकते हैं। और हाई बीम जो है अभी भी काफ़ी दूर जाता है, जैसे कि एक बार लो बीम और हाई बीम का कुछ ऐसा डिफरेंस है। यहाँ पर जो है लो बीम पहुँचता है, कुछ इतना हाई बीम पहुँचता है, जैसे कि आप क्लियरली देख सकते हैं। लुकिंग कुछ इस तरीके से क्लियरली आप हर एक जगह से देख सकते हो कि इसके हेडलाइट जो है कितनी जगह कवर करता है। एक बार मैं आपको बाइक खड़ी करके भी दिखा देता हूँ। तो ये बाइक पे बैठ चुके हैं, तो यहाँ पर आप देख ही सकते हैं कुछ इस तरीके से इसका जो है हेडलाइट सामने रास्ता दिखा देता है, और कितनी दूर तक जाती है ये आप अभी देख लो यार। तो कुछ इतने दूर तक ये जाती है, काफ़ी दूर तक जाती है, काफ़ी अच्छी बात है। और जितनी भी दूर लग दूर तक जाती है काफ़ी क्लियरली यहाँ से दिखता है। कैमरा वाली लाइफ में यानी कि कैमरा में आपको वो चीज़ें नहीं दिख रही होगी जो मैं पर्सनली यानी कि खुद से देख सकता हूँ, जो कि आपका लाइव ही ये सारी चीज़ें देख सकते हैं। तो हेडलाइट का जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी सही है।
अभी भी जो है रास्ता काफ़ी क्लियरली, जो भी रास्ते पर जहाँ तक भी लाइट जाती है काफ़ी सारी चीज़ें क्लियरली दिखाई देती है। यानी कि नाइट में अगर हमें यूज़ करना है तो रास्ता काफ़ी क्लियरली दिख जाता है। तो अब मैं आपको बता देता हूँ कि छः महीने यूज़ करने के बाद क्या इसका जो है परफॉर्मेंस डाउन हुआ, यानी कि headlight में कुछ प्रॉब्लम हुई है, कुछ कमी महसूस होती है, ऐसा कोई सीन है या फिर नहीं। तो मैं अगर आपको क्लियरली बताऊँ तो headlight के मामले में इसका जो परफॉर्मेंस है उसके मामले में मुझे जो है एक परसेंट भी कमी नहीं लगती, जो कि मैंने नाइट में भी इसको जो है काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया है। हाँ, हाईवे पर जो है मेरा यूज़ थोड़ा सा कम होता है, वहाँ पर जो है ज़्यादातर मेरा यूज़ नहीं होता, लेकिन गांव वगैरह में अपनी बाइक यूज़ होती है तो वहाँ पर आप यहाँ पर जो है सामने देख ही सकते हैं परफॉर्मेंस जो है जैसी नई बाइक मैंने ख़रीदी थी उस टाइम जिस तरह का लगता था, जिस तरह से रास्ता दिखता था, अब भी कुछ वैसा ही दिखता है। तो यार headlight के मामले में जो है ना ही मुझे कुछ दिक्कत लगती है, ना ही जो है नाइट में यूज़ करने के लिए मुझे कुछ प्रॉब्लम होता है। काफ़ी अच्छे से रास्ता दिख जाता है, जैसे कि कैमरा में आप ये सारी चीज़ें क्लियरली देख ही सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से इसका परफॉर्मेंस है और अभी भी जो है परफॉर्मेंस काफ़ी बरकरार है। तो आप समझ ही सकते हैं कि अगर किसी को बाइक परचेस करनी है और headlight से रिलेटेड किसी बाइक के मन में अगर कोई डाउट था तो मेरी इस इन्फॉर्मेशन से, मेरे इस छः महीने वाले एक्सपीरियंस से चार हज़ार से ऊपर जो है अपनी बाइक चल चुकी है। तो उसके बाद जो मुझे headlight का परफॉर्मेंस मिल रहा है, तो यार अगर आप S P one twenty five bike ख़रीदने वाले थे और आपके मन में headlight से रिलेटेड डाउट था कि क्या इसका एलईडी headlight कोई प्रॉब्लम दे सकता है, आगे जाकर परफॉर्मेंस इसका जो है डाउन हो सकता है, ऐसा कुछ अगर आपके मन में डाउट था तो मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से मुझे ऐसी कोई भी चीज़ यानी कि ऐसा कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी ऐसा सीन मेरे साथ नहीं हुआ। जैसे पहले मुझे जो है headlight का परफॉर्मेंस, headlight से विजिबिलिटी मिलती थी, वो सारी चीज़ें अब भी बरकरार है, जैसे कि आप सामने जो है सारी चीज़ें देख ही सकते हैं। बाकी आप में से कोई अगर S P one twenty five bike use कर रहा है तो आप अपने एक्सपीरियंस के बारे में बता सकते हैं कि headlight के परफॉर्मेंस के बारे में आपको क्या लगता है, आपको कुछ कमी लगती है या फिर नहीं, आपको कुछ प्रॉब्लम लगता है। ऐसा कोई अगर आपके साथ सीन है जो भी है आप कमेंट करके अपने एक्सपीरियंस के बारे में बता सकते हैं, जिससे किसी और को थोड़ी बहुत तो हेल्प हो ही जाएगी। तो बाकी headlight का कुछ इस तरीके से परफॉर्मेंस है और हाई बीम ऑन होने के बाद जो है फ्रंट लुक कुछ इस तरीके से आता है, जो कि कैमरा अच्छे से आपको दिखा नहीं पा रहा है, तो यहाँ से आप देख ही सकते हैं फ्रंट लुक कुछ इस तरीके से आता है, रास्ता कुछ इस तरीके से दिख जाता है। तो नाइट में यूज़ करने के लिए काफ़ी सही है। हाईवे पर जो है कैसा है परफॉर्मेंस ठीक ठाक है, लेकिन अगर आपको बहुत ज़्यादा हाईवे राइडिंग करनी होती है तो तब शायद मेरे हिसाब से जो है आपको एक्स्ट्रा लाइट लगाने की ज़रूरत पड़ सकती है, क्योंकि बड़ी गाड़ियाँ जो होती है उनसे अपनी sp 125 के headlight का कोई कंपैरिजन नहीं बनता, उनको टक्कर देना जो है इस बाइक के बस की बात नहीं है, जो कि ये बात आप क्लियरली खुद भी समझ ही सकते हैं कि इसका जो है एक लिमिट है, एक लिमिट तक जो है ये परफॉर्मेंस दे सकती है। बड़ी गाड़ियों के सामने इसकी कोई भी टक्कर नहीं, लेकिन आपको जो है ज़्यादा कुछ दिक्कत होने वाली नहीं है। मैंने भी जो है थोड़ा बहुत हाईवे पर इस बाइक को यूज़ किया है, तो अगर आप थोड़ा बहुत हाईवे राइडिंग करते हैं, आपको जो है ज़्यादा बार बार हाईवे राइडिंग नहीं करना पड़ता, तो तब तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। बाकी बात को आप समझ ही गए होंगे। बाकी एक बार फिर से जो है लो बीम कहाँ तक जाता है और कितनी जगह कवर करता है ये आपको मैं क्लियरली दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है लो बीम, और कुछ इस तरीके से आप खेतों में ही जो है देख ही सकते हैं। यहाँ पर low beam, high beam, low beam, high beam, low beam, high beam. तो डिफरेंस जो है और परफॉर्मेंस जो है आप क्लियरली यहाँ पे देख सकते हैं, सारी चीज़ें समझ सकते हैं। और मेरी बात को भी जो है शायद आप क्लियरली समझ गए होंगे कि परफॉर्मेंस इस बाइक का जो है बरकरार रहता है। इसके headlight को जो है ज़्यादा कुछ वैसे तो मेंटेन करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप इसको साफ़ रखते हैं, थोड़ा कपड़ा वगैरह से क्लीन करते रहते हैं, इसको जो है पोंछते रहते हैं, तो काफ़ी अच्छी बात हो जाएगी। बाकी इसको ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। बाकी सामने आप देख ही सकते हैं। और एक बार मैं जो है आपको बैक से लुक दिखा देता हूँ कि किस तरह से लुक आता है नाइट में जब headlight ऑन होता है, तो बाइक का लुक आप यहाँ पे देख ही सकते हैं। तो headlight का परफॉर्मेंस काफ़ी सही है अगर आपको बाइक ख़रीदनी है। और headlight से रिलेटेड आपके मन में छोटा मोटा ऐसा वैसा डाउट था तो भाई मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से कोई बात नहीं है, बेझिझक इस बाइक को ख़रीद सकते हो। उठाओ यार, पैसे दे दो, बाइक ख़रीद के लेके आओ। आपको headlight से रिलेटेड मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से तो मैं क्लियरली बता देता हूँ कि headlight में आपको ज़्यादा कुछ दिक्कत होने वाली नहीं है। काफ़ी सही जो है स्टार्टिंग में परफॉर्मेंस मिलता है और छः महीने के बाद भी मुझे काफ़ी सही परफॉर्मेंस मिल रहा है, जो कि चार हज़ार से ऊपर अपनी बाइक चल भी चुकी है। तो परफॉर्मेंस अभी तक तो काफ़ी सही मिल रहा है, अभी तक कोई दिक्कत नहीं है, ना ही कोई कमी महसूस होती है, ना ही headlight में कुछ प्रॉब्लम पहले था ना ही अब है। तो ये सारी चीज़ें काफ़ी बेटर है। और headlight के मामले में यानी कि headlight की मैं जो है हमेशा तारीफ़ करता रहता हूँ इस बाइक की, जो कि इसमें एलईडी headlight मिलता है और परफॉर्मेंस काफ़ी सही है। बाकी सारी चीज़ों के बारे में आप समझ ही गए होंगे और मेरा एक्सपीरियंस कैसा रहा इसके बारे में आपको जो है क्लियरली पता चल ही गया होगा। तो काफ़ी बेटर मेरा एक्सपीरियंस है, बाकी आपको सारी बातें जो है समझ में आ गई होगी। तो मेरा जो एक्सपीरियंस था वो क्लियरली जो भी था मैंने आपके साथ शेयर कर दिया और कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर कर दी जो कि आपके लिए थोड़ी बहुत तो हेल्पफुल हो ही सकती है। तो वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है, कुछ इन्फॉर्मेशन आपके काम आ जाती है। बाकी चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं बाइक से रिलेटेड ऐसे काफ़ी सारे अलग अलग टाइप के वीडियोस देखने के लिए। तो जल्द मिलेंगे किसी और वीडियो में। वीडियो को यहाँ तक ध्यान से देखने के लिए थैंक यू सो मच.